Hello friends, JMeter tutorial की सीरीज़ में आज आप देख रहे हैं लेक्चर वन, जिसमें हम जानेंगे कि JMeter क्या होता है, जेमीटर के प्रीरिक्विसाइट्स क्या होते हैं, जेमीटर को सीखने में कितने दिन लगते हैं, जेमीटर के लिए आपके सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स क्या होनी चाहिए और जेमीटर को सीखने से पहले आपकी नॉलेज में क्या-क्या होना ज़रूरी है। तो ज़्यादा टाइम ना गंवाते हुए हम सीधे चलेंगे कि JMeter क्या होता है। मैंने एक डॉक्यूमेंट पहले से ही डाउनलोड किया है जिसके ज़रिए मैं आपको बताऊंगा कि JMeter क्या होता है। जेमीटर एक जावा का ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है जिसको डेवलप किया था स्टीफेनो मैजोची ने और ये अपाचे के ज़रिए हमको मिलता है। जेमीटर का यूज़ हम परफॉर्मेंस टेस्टिंग में करते हैं, लोड टेस्टिंग में करते हैं, लेकिन आजकल जेमीटर का यूज़ फंक्शनल टेस्टिंग और डेटाबेस सर्वर टेस्टिंग में भी किया जाता है। और अब बात आती है कि जेमीटर आखिर क्यों, तो इसका सिंपल सा मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा कि अगर मान लीजिए आप Facebook में एक वर्कर हैं और आपसे अगर आपका मैनेजर आकर पूछता है कि बताइए अगर Facebook में हज़ार लोग एक साथ लॉगिन करते हैं तो Facebook एप्लीकेशन का बिहेवियर कैसा होगा, तो आपको यह बताने में काफ़ी दिक्कत होगी क्योंकि आप एक साथ हज़ार लोगों को फ़ोन पकड़ाकर Facebook में लॉगिन करने के लिए नहीं बोलेंगे। तो इस समस्या को दूर करने के लिए हमारे बीच में जेमीटर आता है। तो जेमीटर में आगे चलकर हम सीखेंगे कि कैसे होगा कि हज़ार यूज़र एक साथ अगर लॉगिन करेंगे Facebook में तो Facebook का बिहेवियर कैसा होगा। Facebook के अलावा बहुत सी ऐसी वेब एप्लीकेशन है जिसमें ऐसे केसेस हो सकते हैं कि हम ये जानना चाहेंगे कि एक साथ इतनी चीज़ें, इतनी रिक्वेस्ट अगर किसी एप्लीकेशन में आ जाए तो उस एप्लीकेशन का बिहेवियर कैसा होगा। तो एक ही छोटा सा एग्जाम्पल था जेमीटर के लिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे जेमीटर की एडवांटेज जो है वो आप स्क्रीन पॉज कर लीजिए, ये पूरा आपको यहाँ पर दिख रहा है कि जेमीटर की एडवांटेज क्या है। एक एक टॉपिक को लेना इस वीडियो में काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए आप स्क्रीन को पॉज करके एक एक यहाँ पर टॉपिक देख सकते हैं कि जेमीटर के एडवांटेज क्या क्या हैं। स्क्रीन को पॉज कर कर आप ये देख सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि जेमीटर वर्क कैसे करता है। तो एक वर्क फ्लो का काफ़ी अच्छा डिज़ाइन इसमें बना हुआ है। सबसे पहले हम रिक्वेस्ट सेंड करते हैं जेमीटर के ज़रिए और वो रिक्वेस्ट हमारे टारगेट तक जाती है। टारगेट मीन जिसको भी, जिस भी वेब एप्लीकेशन को हम सर्च कर रहे हैं वो वहाँ तक जाएगी। उसके बाद वो हमको रिस्पॉन्स देगी और रिस्पॉन्स के बाद जेमीटर हमारा टेस्ट रिपोर्ट को जनरेट कर देगा और हम आसानी से उस वेब एप्लीकेशन का बिहेवियर जान पाएंगे। अब ये देखिए, आप स्क्रीन पॉज करके इस फिगर को देख सकते हैं कि कैसे जेमीटर काम कर रहा है। पहले create request to target server हो रहा है और सर्वर रिस्पॉन्ड कर रहा है, सेव ऑल रिस्पॉन्सेज हो रहे हैं हमारे, और जो collect and calculate statistical information, तो हमारी इंफॉर्मेशन लास्ट में सेव हो जा रही है। और उसके बाद जेमीटर जो भी आप पढ़ रहे हैं तो मैं आपको 4.0 यूज़ करके दिखा रहा हूँ। हो सकता है जब हम वीडियो बनाएंगे या वीडियो आप फ्यूचर में देखेंगे तो जेमीटर के वर्जन बदलते जाएंगे, लेकिन ज़्यादा कुछ चेंजेस उसमें नहीं होते हैं, कुछ ज़रा से चेंजेस उसमें होते हैं, उनको भी हम बाद में कवर करेंगे। तो दूसरा हमारा टॉपिक है कि Prerequisites for JMeter. JMeter के लिए हमारे कंप्यूटर में क्या-क्या होना ज़रूरी है, प्री रिक्विसाइट जेमीटर के लिए क्या है। तो जेमीटर हमको पता है कि ये जावा बेस्ड है, तो इसके लिए हमारे कंप्यूटर में जावा का होना बहुत ज़रूरी है। तो आ, शायद आपको पता होगा कि आपके कंप्यूटर में जावा है या नहीं। अगर आपको नहीं पता है कि आपके कंप्यूटर में जावा नहीं है तो विंडो are का बटन दबाएं, उसमें आप एक रन का पॉप विंडो खुल जाएगा, उसमें आप सी एम डी टाइप करें और ओके करें तो हमारा कमांड प्रॉम्प्ट खुल जाएगा। तो हमें कुछ नहीं, इसमें जावा लिखना है, स्पेस देना है, हाइपन वर्जन लिखना है। तो इससे मुझे अपने कंप्यूटर के जावा का वर्जन पता चल जाएगा। अगर मेरे कंप्यूटर में जावा होगी तो आगे कमांड रन करेगी, वरना ये कमांड रुक जाएगी। आपके कंप्यूटर में अगर रुक जाए तो समझ जाना आपके कंप्यूटर में जावा नहीं है, आपको सबसे पहले जावा इंस्टॉल करनी है। मैं आपका एंटर दबा के दिखाता हूँ। तो इसने मेरे कंप्यूटर में जावा का वर्जन बता दिया है, 1.8 मेरे जावा का वर्जन है। अगर आपके में जावा का वर्जन शो नहीं हो रहा है यानी आपके कंप्यूटर में जावा नहीं है, तो इसलिए आप सबसे पहले जावा डाउनलोड करेंगे। जावा डाउनलोड करने के लिए मैं आपको सिंपल सा एक जल्दी से फास्ट एग्जांपल दिखा देता हूँ कैसे करनी है। जावा फ्री में आप डाउनलोड करेंगे, ओरेकल हमको जावा फ्री में प्रोवाइड करता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि जावा को आप कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर आपको लिख देना है जावा फ्री डाउनलोड। मेरा इंटरनेट थोड़ा स्लो है अब आप देखेंगे कि हमने जावा फ्री सॉफ्टवेयर डाउनलोड को जो है क्लिक कर दिया है और आप देखेंगे कि यहाँ फ्री जावा डाउनलोड में आपने क्लिक करना है और जो ये दिखा रहे हैं कि इसका जो रिलीज़ डेट है वो जुलाई सेवेंटी टू थाउजेंड एट है, तो फ्री जावा डाउनलोड में आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे कि agree and start free download में आप क्लिक करेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे क्लिक कर देना है और देखेंगे कि file size sixty eight point four seven G B M B है, सॉरी। और ये देखिए जावा डाउनलोड होने लग गई है। इसको मैं डाउनलोड नहीं करूँगा क्योंकि मेरे में पहले से ही जावा है। तो इसके बाद आप डाउनलोड पाथ पर जाइए और जावा को इंस्टॉल कर लीजिए, बहुत ही सिंपल है। इसके अलावा आपके कंप्यूटर में कोई भी Prerequisite नहीं चाहिए जेमीटर को चलाने के लिए। उसके बाद एक क्वेश्चन और आता है कि how many days we can learn JMeter. JMeter को सीखने के लिए हमें कितने दिन लगेंगे, इसके बाद एक क्वेश्चन और आता है। तो ये सब कुछ डिपेंड करता है आपके ऊपर। आप जेमीटर को 24 आवर्स में भी सीख सकते हैं, तीन दिन में भी सीख सकते हैं, लेकिन आप सेवन डेज़ में जेमीटर को अच्छे खासा सीख सकते हैं। तो इस पूरे लेक्चर की सीरीज़ में मेरी ये कोशिश रहेगी कि आपको जेमीटर का एक एक टॉपिक मैं अच्छे से एग्जाम्पल के जरिए सिखाऊं। उसके बाद हम देखेंगे System Requirements क्या हैं, आपके कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट्स क्या क्या होनी चाहिए। यानी आपका कंप्यूटर कम से कम इसमें प्रोसेसर कोर का होना चाहिए, कोर I three या कोर आई फाइव। रैम आपकी फोर जी बी कम से कम होनी चाहिए क्योंकि जेमीटर के लिए रैम ज़्यादा होना ज़रूरी है, क्योंकि आगे चलकर आप देखेंगे अगर इसमें हैंग का इशू आएगा तो उसका जो कारण होगा वो हमारी रैम की कमी होगी। तो इसलिए फोर जी बी रैम कम से कम जेमीटर के लिए होना ज़रूरी है। Core i five, core i three ही होना ज़रूरी है। और विंडोज़ का आप वर्जन विंडोज़ सेवन चलाएं ओके है, विंडो टेन चलाएं ओके है। उसके बाद आता है कि what knowledge should I have to learn JMeter, यानी जेमीटर सीखने के लिए मुझको क्या पता होना चाहिए। तो इतना कुछ ज़्यादा आपको जानना ज़रूरी नहीं है जेमीटर को सीखने के लिए। केवल आपको इंटरनेट के वेब प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, एच टी टी पी क्या होता है, एच टी टी पी रिक्वेस्ट क्या होती है और रिस्पॉन्स क्या होता है, सर्वर क्या होता है, कुछ बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। आप इंटरनेट पर जाकर इसको सर्च कर सकते हैं। तो अब हम देखेंगे कि जेमीटर को आखिर डाउनलोड कैसे करना है। तो डाउनलोड करने के लिए आप अपना वेब ब्राउज़र खोलेंगे। वेब ब्राउज़र में आपको सीधे टाइप करना है जेमीटर डाउनलोड। तो जैसे ही आपने जेमीटर डाउनलोड लिखा तो अपाचे जेमीटर डाउनलोड पहला ही लिंक हमको यहाँ पर शो हो गया है। इसमें मैं आगे क्लिक करूँगा।
मेरा इंटरनेट थोड़ा स्लो है, आपके इसमें थोड़ा जल्दी होगा। तो आप देख सकते हैं कि अपाचे का एक वेबसाइट खुल चुकी है और ये पेज स्पेशली जेमीटर के लिए बना हुआ है। तो उन्होंने यहाँ पर जेमीटर के लिए बहुत सी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। तो आप देखेंगे कि अभी जो वर्जन चल रहा है अपाचे का वो 5.0 वाला है। तो जेमीटर का जो आप वर्जन ये देख रहे हैं 5.0 है। इसमें अब दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक बाइनरीज का आप यहाँ पर हेडिंग देखेंगे और एक सोर्स का। तो बाइनरीज का ऑप्शन तो उन लोगों के लिए है जिनको जेमीटर सिंपली सीखना है और जिनको जावा नहीं आती है फ़िलहाल, उनके लिए बाइनरी वाला ऑप्शन है। हाँ, जिनको जावा आती है उनके लिए यहाँ पर सोर्स वाला ऑप्शन है। उसको वो लोग जेमीटर को अपने तरीके से कस्टमाइज करके डाउनलोड ये सोर्स वाले हेडिंग से कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बाइनरीज वाले से करके दिखाऊंगा। नीचे वाला वर्जन हमारे लिए है 5.0 जिप वाला, मैं इसको डाउनलोड करूँगा। ये देखिए डाउनलोड यहाँ पर होने लग गया है। कुछ टाइम यहाँ पर डाउनलोडिंग में ले रहा है। मेरे इंटरनेट की थोड़ी स्पीड यहाँ पर कम है इसलिए ले रहा है। 54.3 MB का यहाँ पर ये हमारा सॉफ्टवेयर है। तो मैं जब तक वीडियो को पॉज कर देता हूँ। तो अपाचे जेमीटर मेरे में डाउनलोड हो चुका है और आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। तो मैं इसको आपको यहाँ पर खोल कर दिखाऊंगा। तो जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो ये जिप फाइल के रूप में हमारे में डाउनलोड हुआ है। तो इसको मैं अभी यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लूँगा, क्योंकि एक्सट्रैक्ट के बाद ही मैं इसको यूज़ कर पाऊँगा। तो इसलिए चलिए इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने जेमीटर को डाउनलोड करके उसको दोबारा अनजिप भी कर लिया है। तो आप देखेंगे यहाँ पे अपाचे जेमीटर 5.0 फोल्डर मेरा आ गया है और इसको अगर मैं ओपन करूँगा तो यहाँ पर बहुत से फोल्डर हैं और इसमें मुझे बिन फोल्डर को खोलना है। सबसे टॉप में आप बिन फोल्डर देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर बहुत सी फाइलें शो हो रही हैं और यहाँ पर दो तरीके हैं इसको खोलने के अपाचे जेमीटर को। एक तो आप सबसे पहले टेम्पलेट्स के नीचे अपाचे जेमीटर वाली एग्जीक्यूटेबल जार फाइल देख रहे हैं, इसको अगर आप डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो जेमीटर ओपन हो जाएगा। और दूसरा तरीका इसका यह है कि आप यहाँ पर जेमीटर देख रहे हैं और वो जो फाइल है वो विंडो बैच फाइल है। इसको भी अगर आप दो बार क्लिक करेंगे तो जेमीटर आपका रन हो जाएगा। तो आप देख सकेंगे कि यहाँ पर हमारा जेमीटर ओपन हो चुका है और देखेंगे कि जेमीटर 5.0 हमारा ये वर्जन है और हमारा जेमीटर यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है।
तो इस पहले लेक्चर में सिर्फ इतना ही। आने वाले लेक्चर में हम जेमीटर की आगे बहुत सी डिटेल पढ़ने वाले हैं और आपसे उम्मीद यही है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको शेयर कीजिए, क्योंकि ये ट्यूटोरियल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और आपका सुझाव या कोई आपका क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट कर कर मुझे बता सकते हैं। फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही। धन्यवाद।